तो सूरत नी अंद कोरोनानों संक्रमन वता टेक्स्टाल ना वेपारों नी चीनता पण वधी छे महराश्टन अनिक शहर मा लोगडाउन लाकी काउ हने बहार ना वेपारों टिकीटो पण कैंसल करवानी छे कापण ना वेपारों आखशूं कहीरा आचे ते पण चानी कुजरात मा फरी एकवार कोरोना ये दस्तक देदी छे सूरत मा पण रोजना सरीरास हवे बसो जेकला केसो चे आवता थाई गया चे कापण उद्योग जे छे कोरोना ने काराणे तेर फरी एकवार चिन्ता मा मुखायो चे आपनी साथे वात करवा माटे फोस्टा ना किटलाक डिरेक्टर छे वेपारी हो चे अपनी साथे वात करीने जानवानों प्रयतन करीशुके कोरोना हवे जैर फरी माथू उजकी रही हो चे कापण उद्योग मा कई रितनी जिन्ता जोवा मली चे तमारी वास्ट जाना मांगी सके तेरे कई रितना माहुल जोवा मली चे माहुल तो एव चे कोई पैनिक जे विवाद छे नहीं जी पना जे आपने सावधानी नहीं राकी सुँ तो पाची आपना जे मार्च एक पेलो एनिवर्सरी जे आविग्यू चे पाची या तकलिप ठाई जसे एन लेने बदी वस्तो आपने सरकार पर चोड़ी आना करता आ पने पेले करेला कितली ध्यान राखी सके एव अधारे जरूद छे निपनिक नहीं जरूद नाती पन सावधानी राखानी बहुँ जरूद छे अजी अत्यारे असर जोवा मली छे वे पारवट धंड़ा पर अत्यार कारान के कोरोना जेरी ते वक्री रियो चे महराष्ट मा केसो आवी गया छे लोगडाउन त्या लागू बड़ी चो कोई असर छे अत्यार जे प्रकार पूरूने इस्तिती हती आज वर्तमान मा इस्तिती पाची सरजाई एवी लागी रह लो छे केम के बड़ी मुश्किल थी आ बिजनिस एक पट्री पर आवानी शक्केता बनी हती लेकिन आज पाचो जे महाराष्टनी जे गंबीर परिसितियों थे ही छे कोरोना बाबत और पाचा गुजरात मा जेटला केस जोवा मलया चे एमा भी सूरत अवल नंबर पर छे और सूरत एक टेक्स्टाइल सीटी छे केटली मुश्किलों थी आ व्यापार वापिस एक स्ट जेन मा थाई जे तो एना बहुत मोटो फटको पड़वानी शक्केता छे हूं एवज केवा मांगू छू के आपने तो सावधानी राखियत पर सरकार ना पण हुँँ विननती करू छू कर राज्य सरकार ना पण विननती करू छू आवा जिटला भी जे मोटा भाग मा जे लोगो भैगा थाई एवा जे कारिक्रम होई एना उपर दबान करी ने एक कारिक्रम ने निरस्त करवा जूए एना जागरुकता लावी जूए तो किस तरह असर देखते हूं देखिये अभी फिलाल जो करोना का वाभी से घर चालू हुआ है इंडिया में आज कोई भी इस् परफेक्ट होता है मैं बात कर रहा हूं सूरत की जो केस 25-30 आ रहे थे वो आज 240 के आसवास पहुंच गए तो यह बहुत चिंतनी विसा है लेकिन सूरत में जैसे ही मार्केट का बिच में हलावा है साई-काटी बंद आदस बंद और कल न्यू बोमे मार्केट डिटेल मार्क है वो बंद कराए गया तो इससे व्यापारियों में एक भाहिप हैल गया है क्योंकि सामने हमारी जो सीजने हैं जैसे 13 अपरेल को उगाती सीजने पर्टिकुल करना टकी है 13 अपरेल से रमजान चालू होता है वो 14 मई तक चलता है उस दिन लोग नए कपड़े पहनते हैं ज अपना उगादी की है एक अजा क्रोड की सीजन है वो रमजान की है उसके साथ में स्कूल यूनिफॉम वह भी 300 क्रोड की है तो इतनी सीजने होने के बाद भी व्यापार इतना डर गया है कि वह काम करें या नहीं करें लेकिन सूरत का जो फिलाल माहौल है इसमें हमने प्रस महाराष्ट के कई सीटी में लॉगडाउन लग चुका है तो इसकी कोई असर अभी दिख रही है सूरत में महाराष्ट की असर दिखती है क्योंकि एकदम नजदीक में है और वहाँ से काफी व्यापार होता है सूरत तो पूरा एफेक्ट कल 241 रोगी आए जो आएस्ट हो ग मार्च से लगाता तो टाइम नजदीक आ रही है तो लोग 20 मार्च को लेके भी गबरा रहे हैं व्यापार बहुत परवावित हुआ है पूरे साल का दो महिने में 30 से 34 का काम होता है मार्च और अप्रेल में सीजन भी है रमजान भी है अगर ये फैल होगी तो आपारी को बह पहर देखने को मिल रहा है क्या व्यापारी तैयार है या फिर वो भी कैंसल रखने वागी अभी फिलाल ऐसा कोई प्रोग्राम लगने रखने वागने राए कि कोई आयोजन किया जाएगा और रखना भी नहीं चाहिए हाल की जो पर इस सीतिय उसको देखते वे नहीं रखन लोगों को साभदानी बरत नीच ही लो कम से कम लोगों को एक साथ में खटा होना चाहिए अगर हम ये करेंगे तब działa pessoa भापरियों नहीं हो generating एसा हम लोगों को लगता है यदी लॉगडाउन हो गया तो फिर व्यापार को बहुत जादा नुक्सान होगा जो पिछले साल की जो नुक्सान हम अब भी उसके भरपाई कर रहे हैं ऐसे में एक और लोगडान हमके कोई भी कोई भी व्यापारी नहीं चाहेगा आपने जोई शेके चे के वेपारियों मा अत्यारे चिंतानी साथे उचाटनों माहल चोक कस्ती जणाई रहे हैं चे काराण के लोगडाउन मा थी मान्ट जे आर्थिक कप्री परिस्थिती मा थी सूरतनों कापड उद्योग भाहर आविये चे परन्तु शहर माजीरी ते कोरोणान केसो फरी एकवार वधीरे आचे तेने जो ता सूरतना कापड उवेपारियों अत्यारे चिंतामा मुकाई गया चे